आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
देखो इस क्वेश्चन में मुझे क्या गिवन है, that a body is projected horizontally from a very high tower with speed 20 meter per second. The approximate displacement of the body after 5 second is. तो देखो क्वेश्चन मुझे क्या बोल रहा है कि मेरे पास एक बॉडी थी जिसको मैंने हॉरिजॉन्टली प्रोजेक्ट किया है किसी टावर से। तो कुछ इस तरीके से मान लेता हूँ एक टावर रहा होगा और एक बॉडी रही होगी जिसको मैंने हॉरिजॉन्टली प्रोजेक्ट किया है स्पीड 20 मीटर पर सेकंड से। ठीक है, तो 20 मीटर पर सेकंड से इसको मैंने हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में प्रोजेक्ट किया है। तो मुझे बताना है कि 5 सेकंड्स के बाद इसका अप्रॉक्सीमेट displacement कितना हो जाएगा। ठीक है, displacement मुझे बताना है 5 सेकंड बाद। तो देखो कैसे करेंगे, 5 सेकंड बाद हम displacement की बात करें तो देखो 5 सेकंड्स में ये हॉरिजॉन्टली कुछ डिस्टेंस मूव करेगा। ठीक है, मैं मान लेता हूँ कुछ डिस्टेंस ये हॉरिजॉन्टली मूव करेगा, यहाँ तक आ जाएगा, और कुछ डिस्टेंस ये वर्टिकली डाउनवर्ड मूव करेगा क्योंकि इस पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लग रहा है जी वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में। ठीक है, तो मान लेता हूँ कि वर्टिकल डायरेक्शन में कुछ यहाँ पे आएगा। ठीक है, इस यहाँ तक। तो इसका जो एक्चुअल मोशन हमें दिखेगा वो कुछ इस तरीके का होगा। ठीक है, मान लेता हूँ 5 सेकेंड में कुछ इस तरीके से यहाँ पे आया होगा। तो मुझे इसका displacement निकालना है। ठीक है, तो displacement निकालना है तो मुझे क्या निकालना पड़ेगा, displacement हम जानते हैं शॉर्टेस्ट पाथ होता है। ठीक है, तो ये डिस्टेंस मुझे निकालना पड़ेगा। ठीक है, ये जो डिस्टेंस है इस डिस्टेंस की वैल्यू मुझे निकालनी पड़ेगी। Displacement हम जानते हैं क्या होता है, shortest distance between two points या टू पोजीशंस। ठीक है, तो ये पोजीशन और ये पोजीशन के बीच में ये एक्चुअल तो मोशन इस तरीके से करके आया है, लेकिन इसका displacement क्या हुआ, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा, ये स्ट्रेट लाइन जो इनको कनेक्ट कर रही है। ठीक है, तो इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है, तो मैं कैसे निकाल सकता हूँ ये, देखो ये डिस्टेंस अगर मेरे पास आ जाए और ये डिस्टेंस मेरे पास आ जाए, तो ये जो है हाइपोटेनियस है इस ट्रायंगल की, इस डिस्टेंस को अगर मैं पैरेलली यहाँ पे ड्रॉ कर दूंगा, पैरेलली इस डिस्टेंस को मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। ठीक है, इसको मैं मान लेता हूँ डी डिस्टेंस, या इसको हम एक्स बोल देते हैं और इस डिस्टेंस को हम बोल देते हैं वाई। तो जो displacement है उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, displacement को एस बोल लेते हैं, it will be equal to under root of x square plus y square.
ठीक है, एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे हम? एक्स डायरेक्शन में हम जानते हैं कोई भी एक्सेलरेशन नहीं है, इस प्रोजेक्टाइल के पास एक्स डायरेक्शन में कोई भी एक्सेलरेशन नहीं है क्योंकि कोई फोर्स एक्ट ही नहीं कर रही है। तो ये जो वेलोसिटी है ये कांस्टेंट वेलोसिटी है। ठीक है, तो एक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ? Constant velocity v x into time, constant velocity v x into time. तो ये हो जाएगा twenty metre per second into five. तो यहाँ से एक्स की वैल्यू तो मेरे पास आ गई हंड्रेड मीटर्स। अब निकाल लेता हूँ मैं वाई की वैल्यू। तो वाई किस तरीके से निकाल सकता हूँ मैं? वाई हो जाएगा मेरे पास u y t plus half into a y t square. हम इक्वेशन यूज़ कर रहे हैं s equal to u t plus half a t square, तो वाई हो जाएगा u y into t plus half a y t square. तो वाई डायरेक्शन में इस प्रोजेक्टाइल के पास कोई वेलोसिटी थी क्या? बिल्कुल नहीं, इसको हमने हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में प्रोजेक्ट किया था, तो वर्टिकल डायरेक्शन में इसकी वेलोसिटी तो ज़ीरो थी, यानी यू वाई की वैल्यू है ज़ीरो। ठीक है, ए वाई की वैल्यू कितनी है? ए वाई की वैल्यू है जी। ठीक है, तो इसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देते हैं तो ये हो जाएगा y is equals to half into g into t square. T की वैल्यू कितनी है? फाइव, तो टी स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, और जी की वैल्यू भी सब्सटीट्यूट कर देते हैं हम टेन। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा? वन ट्वेंटी फाइव, तो वाई की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास वन ट्वेंटी फाइव मीटर्स। तो देखो एक्स भी मेरे पास आ चुका है, वाई भी मेरे पास आ चुका है, तो अब एस की वैल्यू निकाल सकता हूँ मैं। ठीक है, एस कितना हो जाएगा मेरे पास? Under root of x square that is hundred square plus one twenty five square. तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो एस की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू 160 मीटर्स। ठीक है, तो ये आ गया मेरे पास displacement of the projectile in five seconds, यही मेरा आंसर हो जाएगा। ऑप्शंस में अब अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर थ्री में मुझे गिवन है 160 मीटर्स, तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आई होप आप लोगों को क्लियरली समझ आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।